नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। 6 सितंबर को जो परीक्षा हुआ था DSSSB TGT 2021 male social science का जो परीक्षा हुआ था 6 सितंबर को, उसको लेकर ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं, समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या जा सकता है कट ऑफ। पिछली बार आप लोग को पता है कि पिछली बार जो कट ऑफ गया था DSSSB TGT social science male में, वह 87 गया था, वह गया था 87 मतलब सत्तासी गया था। और उस समय, उस समय की बात बता दूं, उस समय जनरल में, सिर्फ और सिर्फ जनरल की बात करूंगा, उस समय जनरल में छियासठ सौ के करीब लोग आवेदन किए थे, छियासठ, छियासठ सड़सठ सौ के करीब आवेदन किए थे उस समय भी। और इस समय भी ये इत्तेफाक है कि छियासठ सड़सठ सौ के करीब इस समय भी आवेदन किए हैं। यह ऑफिशियली जानकारी दे रहा हूँ दोस्तों, ऐसी बात नहीं है। वो इसके बारे में वीडियो भी बनाया हूँ, बताया हूँ कि 460 इसमें आपका ई डब्ल्यू एस के लोग अप्लाई किए हैं, पचपन सौ के करीब एस सी में अप्लाई किए हुए हैं और अट्ठारह सौ समथिंग ओ बी सी में किए हैं, और जनरल में कंफर्म छियासठ सौ के करीब लोग अप्लाई किए हैं। और यही छियासठ सौ सड़सठ सौ के करीब उस समय भी लोग अप्लाई किए हुए थे। तो उस समय, उस समय मतलब पिछली बार जो था दो हज़ार अठारह की वैकेंसी थी, उस समय जनरल में जो सीटें थी वह एक सौ तिरसठ के करीब सीटें थी, लेकिन इस बार जो जनरल में सीटें हैं वो दो सौ पचानवे सीटें हैं। तो कैंडिडेट उतना ही है, लगभग लगभग उतना ही है जितना इस बार, इस बार है, लेकिन सीटों की संख्या आप लोग देख रहे हैं सत्तर फीसदी सीट ज़्यादा है। अब उस बार सत्तासी गया था तो इस बार भी सत्तासी से नीचे जाएगा कि सत्तासी से ऊपर जाएगा, यही स्थिति बनी हुई है, ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है, लोग नहीं समझ पा रहे हैं। लेकिन मैं आज की वीडियो में आप लोग को बता दूं, एक सबसे बड़ी सच्चाई बता दूं, पिछली बार का पेपर हार्ड था दोस्तों, बहुत ही कठिन था। पिछली बार के पेपर आप लोग उठा कर देखिएगा, आप लोग को मिल जाएगा। जो लोग इस बार में बहुत ही अच्छा किए हुए हैं, अगर वह करेंगे तो कम से कम 20 से 25 नंबर उनका कम ही आएगा अगर पिछली बार, बार वाला पेपर देख, देखेंगे तो, क्योंकि उसमें साइकोलॉजी सोशियोलॉजी के पार्ट बहुत ज़्यादा थे, बिजनेस स्टडी के पार्ट बहुत ज़्यादा थे और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो आप लोग के एकदम सिर से ऊपर ही उठ जाएगा। मतलब चालीस पचास फीसदी पाना नंबर बहुत बड़ी बात थी उस बार। उस बार का पेपर हार्ड था, लेकिन इस बार का पेपर भी था, इस बार का भी पेपर आसान था या हार्ड था इसके बारे में मैं नहीं कहूँगा। उस बार का भी पेपर लगभग समान था, लेकिन वह कुछ, कुछ ऐसा पूछ दिया था जो आमतौर पर तैयारी करने वाले अभ्यर्थी नहीं पढ़ते हैं, तो कुछ अलग से पूछ दिया था। बिजनेस, बिजनेस स्टडी से या सोशियोलॉजी से, सोशियोलॉजी से पूछ दिया था, तो इसलिए बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे, तो इसलिए वहाँ पर कट ऑफ कम गया था। लेकिन इस बार लोगों ने अच्छा प्रदर्शन किया है, सीरियस कैंडिडेट थे, लेकिन सीटों की संख्या ज़्यादा है, तो यह माना जा सकता है कि कम से कम अगर सीट, अगर यहाँ पर कट ऑफ बढ़ेगा भी तो, तो 100 से ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, 100 से ज़्यादा कट ऑफ नहीं बढ़ना चाहिए, वो भी जनरल की बात कर रहा हूँ। 100 लक्ष्मण रेखा है। एक सर्वे भी मैं किया हूँ, एक हमारा टेलीग्राम बना हुआ है, टेली, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। DSSSB TGT करके मैं टेलीग्राम बनाया गया हूँ, बनाया हूँ।
लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी लोग जो भी लोग सुन रहे हैं टेलीग्राम बिल्कुल ज्वाइन करिए। आइए मैं टेलीग्राम पर लेके चलता हूँ, जहाँ मैं सर्वे किया हूँ कि DSSSB TGT social science में निगेटिव मार्किंग हटाकर कितना प्रश्न किसका सही हो रहा है, मतलब कितने नंबर आ रहे हैं निगेटिव मार्किंग हटा हटाकर। तो वहाँ पर जो आंकड़े मिले हैं वह चौंकाने वाले हैं। कम से कम बीस फीसदी लोगों ने यह कहा है कि उनके नंबर 110 से ऊपर आ सकते हैं। बीस फीसदी लोगों ने ऐसा कहा है। अब यह भी हो सकता है कि लोग अनर्गल ही उसमें बोल दिए होंगे, अनर्गल ही बोल दिए होंगे, यह भी हो सकता है। लोग, मैं जब भी मैं बोला हूँ कि आप लोग विश्वसनीय जानकारी दीजिएगा। आइए मैं देख, दिखाता हूँ आप लोग को। देखिए दोस्तों, यही ग्रुप है DSSSB TGT 2021। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, निवेदन है, इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लेंगे तो फ़ायदा ये होगा कि आप सभी लोग एक परिवार के हिस्सा हैं, एक ग्रुप में आप लोग डिस्कस कर सक-, कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जो कन्फ्यूजन किसी को भी है तो वह क-, ज-, जानकारी आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए यह सुविधा आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ कि लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। और कम से कम इसमें 200 करीब लोग जुड़े हुए हैं, तो आप भी लोग जुड़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यही मैंने कहा है कि DSSSB TGT social science में निगेटिव मार्किंग करने के बाद आपके कितने नंबर आ सकते हैं, कृपया विश्वसनीय उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आप लोग खुद देखिए कि दस फीसदी लोगों ने कहा कि उनके अस्सी से पचासी नंबर आ सकते हैं, ग्यारह फीसदी लोगों ने कहा कि छियासी से नब्बे फीसदी आ सकते हैं, सोलह फीसदी लोगों ने कहा कि इक्यानवे से पंचानवे फीसदी आ सकते हैं, और फिर पंद्रह फीसदी लोगों ने कहा कि छियानवे से छियानवे से सौ तक आ सकते हैं, और चौदह फीसदी लोगों ने कहा एक सौ से ले एक सौ एक से लेकर एक सौ पाँच तक आ सकते हैं, और चौदह फीसदी लोगों ने कहा एक सौ छः से लेकर एक सौ दस नंबर आ सकता है, और यहाँ बीस फीसदी लोगों ने कहा है कि एक सौ दस नंबर से भी ज़्यादा आ सकते हैं। हालांकि मैं मानकर चलता हूँ कि इसमें बहुत सारे लोग उल्टा सीधा कुछ भी कर लिख देते हैं। जैसे मान लीजिए जिसने जितना भी प्रश्न अटैम्प्ट किया है तो उसे सही मानकर चलते हैं। अब आंसर की आएगी तब न पता चलेगा। जैसे एक बंदे ने कहा कि मैं अंठानवे अटैम्प्ट किया हूँ, नाइन्टी एट अटैम्प्ट किया था वो सेकंड वाले में, सेकंड पेपर में, और जबकि उसके अड़तीस प्रश्न आप उसके अंठानवे किया था और सैंतीस अड़तीस उसके गलत हुए हैं। तो अब इस तरह के ऐसे ऐसे विशेषज्ञ अगर मौजूद रहेंगे, ऐसे ऐसे होनहार छात्र मौजूद रहेंगे कि आप सिर्फ अटेम्प्ट करना जानते हैं और उसे ही गिन कर बता देते हैं एक सौ दस एक सौ बीस हमारा भी है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और लेकिन मैं मान कर चलता हूँ, देखिए फ़र्क ज़रूर पड़ेगा, पेपर करने लायक थे, ऐसी बात नहीं था, हार्ड नहीं था, तो कम से कम अगर इसका कट ऑफ भी गया जनरल का तो सौ प्लस नहीं होना चाहिए, सौ से नीचे ही रहेगा, सौ प्लस नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मैं जहाँ तक मान कर चलता हूँ। तो यह मान लें कि जो जनरल का कट ऑफ होगा वह सौ के करीब रहेगा, सौ के करीब रहेगा, सौ से ऊपर नहीं जाएगा। और जो ओबीसी का कट ऑफ रहेगा, ओबीसी का जो कट ऑफ रहेगा वह आपका 90 से लेकर 95 तक, क्योंकि ओबीसी में सिर्फ और सिर्फ डीएसएस और दिल्ली के जो ओबीसी आएंगे वही आएंगे, तो 90 से पंचानवे के बीच जो भी ओबीसी हैं दिल्ली के वह लोग सुरक्षित हो सकते हैं। और 100 तक अगर पंचानवे से अगर 100 तक मान सकते हैं, 100 से 105 मानिए, सौ से 105 तक आपके जनरल जो हैं सुरक्षित रहेंगे। अंठानवे से 105 भी मान सकते हैं कि अंठानवे से 100 तक या 100 से 105 तक या आपके जनरल सुरक्षित रहेंगे। जो ओबीसी, जो ईडब्ल्यूएस हैं वह भी आपके 90 से पंचानवे के बीच में सुरक्षित हो सकते हैं। जो एस सी एस टी हैं वह आपके, वह भी 90 से पंचानवे के फ़ीसदी में में हो सकते हैं, वो भी सेफ हो सकते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि एस सी एस टी में पूरे ऑल इंडिया के एस सी एस टी उसमें आ जाते हैं, तो इसलिए यहाँ इनका कट ऑफ ज़्यादा जा सकता है और ओबीसी का जो कट ऑफ जाएगा नीचे जाएगा, क्योंकि ओबीसी में सिर्फ दिल्ली के ओबीसी आएंगे और एस सी एस टी और E W S, S C S T E W S में पूरे पूरे ऑल इंडिया S C S T और ई डब्ल्यू एस आ जाते हैं। याद रखिएगा, बहुत सारे लोग ई डब्ल्यू एस के लेकर कंफ्यूज कन्फ्यूजन में थे, वो सोच रहे थे कि ई डब्ल्यू एस भी अदर क्या बोलते हैं अदर स्टेट का नहीं लेगा। ऐसी बात नहीं है, अदर स्टेट में सिर्फ ओ बी सी नहीं आएगा, बाकी ई डब्ल्यू एस भी आ जाएंगे, एस सी एस टी भी आ जाएंगे। यह बात ध्यान में रखिएगा आप लोग। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद आप लोग को। हालांकि मैं मानकर चलता हूँ ये जो जानकारियाँ यहाँ पर बीस फीसदी लोगों ने कहा है वो इतना परफेक्ट जानकारी नहीं है, हो सकता है कि इतना मैं नहीं मान मान कर चलता हूँ। देखिए सत्तासी उस बार गया था तो इस बार बहुत जाएगा तो सत्तानवे अंठानवे करीब जा सकता है, बहुत हो गया तो इससे ज़्यादा नहीं जाने का चांस है। अब देखिए क्या होता है क्या नहीं होता है। इस ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग बिल्कुल ज्वाइन कर लें, बिल्कुल ज्वाइन कर लें और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद आप लोग को। और वोटिंग में आप भी हिस्सा लीजिएगा, बताइएगा कि आपके कितने प्रश्न लगभग सही हो रहे हैं, ईमानदारी के साथ बताइएगा कि कितने प्रश्न सही हो रहे हैं।